नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। मैं रश्मि शर्मा एक बड़ा अपडेट लेकर, स्पेशल रिपोर्ट लेकर अपने व्यूवर के समक्ष हम हाजिर हुए हैं। बताना चाहेंगे वो जो स्पेशल रिपोर्ट क्या है कि बताना चाहेंगे जितने भी हमारे व्यूवर्स हैं, हमारे Dainik Shiv Times के जितनी भी जनता जो जुड़े हुए हैं हमारे साथ, यूथ है जिन्होंने JKPSI से उम्मीदें लगाई थी कि अब रिजल्ट आउट होगा तो हम भी कहीं ना कहीं जनता को सर्व करेंगे वर्दी पहनकर। अब कहीं ना कहीं ये कहेंगे कि एक बड़ा स्कैम जो बनकर सामने आया है। जितने भी व्यूवर्स हमें इस समय देख रहे हैं Dainik Shiv Times से जल्द से जल्द हमारे साथ जुड़िए और बताना चाहेंगे वो आखिर क्या पूरा मामला है। JKPSI के रिजल्ट आउट होते ही एक बवाल और कहीं ना कहीं ये कहेंगे आरोपों की झड़ी लगी सोशल मीडिया और मीडिया के माध्यम से। आखिर पूरा क्या मामला है वो भी हम अपनी जनता के समक्ष रखेंगे कि आखिर क्यों JKPSI के एस्पिरेंट्स लगातार अब प्रदर्शन कर रहे हैं और सोशल मीडिया और मीडिया के माध्यम से एक हैशटैग कैंपेन चलाई जा रही जिसे ये लिखा जा रहा है कि हैशटैग JKPSC रिजल्ट ये कहेंगे इंक्वायरी, यानी लगातार अब जनता जो है, युवा जो है अब सड़कों पर भी उतरना शुरू हो चुके हैं। और जितने भी व्यूवर्स हमारे साथ हैं जल्द से जल्द जुड़िए ताकि आप तक वो अपडेट लेकर हम जल्द से जल्द आप तक ये अपडेट पहुंचे। कि जिस तरह से आप जानते हैं कि लगातार जो पहले जो एग्जाम्स कंडक्ट किए जाते थे JKPSI के, यानी कि जो सब इंस्पेक्टर की जो भर्तियां होती थी वो पुलिस डिपार्टमेंट करता था। और जिस तरह से जम्मू कश्मीर यूटी हुआ या ये कहेंगे ये पोस्टें जो है जेकेएसएसबी को जम्मू कश्मीर सिलेक्शन बोर्ड को रेफर की गई। और पहले आज तक जितनी भी भर्तियां हुई इस तरह का माहौल जो था या इस तरह की जो इल्ज़ाम थे कभी भी देखने को नहीं मिले। और जेकेपीएससी की, जेकेएसएसबी की बात करें, जम्मू कश्मीर सिलेक्शन बोर्ड की बात करें तो लगातार सुर्खियों में रहता, आए दिन इस तरह के प्रदर्शन भी होते हैं और इल्ज़ाम भी लगते हैं जम्मू कश्मीर सिलेक्शन बोर्ड को लेकर। पर इस समय जो हम बड़ा अपडेट लेकर अपने व्यूअर के समक्ष आ रहे हैं वो व्यू अपडेट ये है कि JKPSI का रिजल्ट आउट होते ही आखिर क्यों खफा है एस्पिरेंट्स, ये बताना चाहेंगे। और कुछ चीजें अपनी जनता के समक्ष हम रखना चाहेंगे। सबसे पहले कि खोड़ से लेकर अखनूर तक का इलाका एक लाइब्रेरी है और उस लाइब्रेरी में लगभग ये बताएंगे ऐसे बच्चों का सिलेक्शन हुआ है और जिनके 100 से ज़्यादा मार्क्स है, यानी कि 100 से लगभग 200 बच्चे एक ही लाइब्रेरी में पढ़ने वाली, एक ही एरिया में पढ़ने वाले, उनके 100 से ज़्यादा मार्क्स हैं और सिबलिंग्स 20 है, यानी कि जोड़े चाहे भाई बहन हो, भाई भाई हो, 20 जो लोग ऐसे हैं, जो 20 सिबलिंग्स ऐसे हैं, जोड़े यानी कि भाई बहन का या भाई भाई का, वो लोग एक ही परिवार के सेलेक्ट हुए हैं। अब थोड़ा सा बताना चाहेंगे अपने व्यूअर्स को, इस पूरी जानकारी देंगे कि जिस तरह से हमारे पास एक लिस्ट पड़ी है और पूरा यहाँ पर इस समय ब्यौरा आया है कि आखिर तभी लोग जो जनता है कह रही है कि ज़रूर कुछ ना कुछ धांधली हुई है, ज़रूर कोई ना कोई स्कैम बड़ा हुआ है JKPSI की सिलेक्शन को लेकर। और ये भी सूत्रों के आधार पर हम तो अब जो खबर आई है, पैरामिलिट्री फोर्स के एक रिटायर्ड ऑफिसर हैं जिन्होंने ठीक 24 घंटे के पहले, एग्जाम्स के 24 घंटे के पहले इस पेपर को लीक किया। और ये भी बताना, बताया जा रहा है सूत्रों के आधार पर कि जो एस्पिरेंट्स हैं, जो 25-25 लाख की यानी बोली लगी थी इस पोस्ट के लिए, JKPSI की पोस्ट के लिए। और वो भी बताना चाहेंगे आपको, खोड़ और अखनूर के बीच की जो लाइब्रेरी है, उसी लाइब्रेरी से इतने सारे बच्चे यानी 100 से 200 जो लोग हैं उनके 100 से ज़्यादा मार्क्स आए हैं और 20 जोड़े जो 20 सिबलिंग्स आएंगे, मानी मतलब कि एक ही परिवार के दो दो या तीन तीन बच्चे सेलेक्ट हुए हैं। अब आपको बताते हैं पूरी बात क्या है। हमारे सामने ये लिस्ट है एक ही परिवार के, जिस तरह से दलविंदर सिंह, ये बताना चाहेंगे आपको, एक ही परिवार के बच्चे हैं, Dalvinder Singh father name Kirpal Singh, Amandeep Singh father's name Kirpal Singh. अब ये भी बताना चाहेंगे आपको, Mohit Kumar father's name Vijay Kumar, Manish Kumar father's name Vijay Kumar, Manisha Kumari father's name Vijay Kumar, Sukriti Sharma father's name Chamanlal, Sakshi Sharma father's name Chamanlal. और ये हम आपको बता रहे हैं पूरा जो ब्यौरा अपनी जनता को दे रहे हैं समय। और ये बताना चाहिए ये और भी काफ़ी सारी लिस्ट जो हमारे पास इस समय आई है, और वो लिस्ट हम बताना चाहेंगे अपनी जनता को कि इसी के चलते लगातार अब एक बवाल एक बवाल उठ रहा है कि आखिर क्या धांधली हुई है, क्या वाकई इसमें जांच दी जा रही है कि सीबीआई को इसकी जांच दी जाए कि आखिर जो इस समय बच्चे इस समय परेशानी के आलम में जो एस्पिरेंट्स बाहर आए हुए हैं, सड़कों पर आए हुए हैं, और ये कहेंगे जिन लोगों ने ये एग्जाम्स पास किए हैं, पर पहले को कभी देखने को मिलता था कभी कभार कि एक परिवार का एक बच्चा सेलेक्ट हुआ है मेहनत कर कर, पर सवाल बड़ा ये है कि पहले ये एग्जाम जो थे JKPSI के एग्जाम जो थे जम्मू कश्मीर पुलिस कंडक्ट करती थी, तो तब ये जो बातें थी, ये जो इल्ज़ामात थे नहीं लग रहे थे। और अब शायद पहली बार जेकेएसएसबी को ये पोस्टें रेफर की गई और एग्जाम कंडक्ट करवाए गए, और अभी ये सुर्खियों में आ गया क्योंकि जो हमारे पास इस समय तथ्य बने हैं, पड़े हैं, जो तथ्य हमारे सामने, उन्हीं के आधार पर हम ये बात जो कर रहे हैं, उन्हीं के आधार पर कर रहे हैं कि ये जो लिस्ट हमारे पास आई है, पहले सबसे पहला कहीं ना कहीं शक के दायरे में दायरे में ये है कि एक ही एरिया के खोड़ से अखनूर तक के जो एरिया, वहाँ पर लगभग 100 से 200 बच्चे ऐसे जिनके 100 से ज़्यादा मार्क्स आए हैं और 20 सिबलिंग यानी जोड़े हैं भाई बहन का एक ही परिवार के या भाई भाई का, मतलब एक ही परिवार के दो दो तीन तीन बच्चे सेलेक्ट हुए हैं। तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा सवालिया निशान खड़ा होता है। और जो हमारे पास जानकारी है वो ये भी मिल रही है कि एक पैरामिलिट्री फोर्सेस के रिटायर्ड ऑफिसर ने एक टाउट का काम किया है और ये टाउट का काम करते हुए उन्होंने ये पेपर ठीक 24 घंटे पहले इस पेपर को लीक किया। और ये भी बताया जा रहा है कि इसकी जो बोली लगी थी, यानी जो इसके पैसे मांगे थे इस पोस्ट के लिए, इस रिजल्ट को पास करने के लिए, उसके लिए 20 से 25 लाख की मांग की गई थी। और साथ ही साथ बताना चाहेंगे कि पहले भी ये रिजल्ट इस तरह की सिलेक्शन होती थी, पर इस तरह के सवाल कहीं ना कहीं खड़े नहीं होते थे। पर अब हर एस्पिरेंट्स बाहर आया। और एक चीज़ और बताना चाहेंगे कि एक लिस्ट हमारे पास और भी है कि जिन बच्चों के फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट में नंबर जो है 50 आए हैं या 54 आए हैं, किसी के 48 आए हैं, किसी के 40 आए हैं, किसी से 47 आए हैं, और उन्हीं बच्चों के JKPSI में एग्जाम जो नंबर है वो 140, 138, 139 और 134, यानी और उसमें से ये भी बताना चाहेंगे कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिनके 95 और आए हैं या 115 आए हैं। पर ये ये बताना चाहेंगे जिनके अगर फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट में 54 मार्क्स आए हैं, उन्हीं के JKPSI में 140, 135, 139, ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा सवालिया निशान खड़ा करती, क्योंकि एस्पिरेंट्स इसी को लेकर कि 20 दिन के टाइम में या यूं कहें जो बच्चा अगर फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट में जिसके 50 मार्क्स आएंगे या 40 मार्क्स आते हैं और वही उसी के JKPSI में 140, 135, 138 मार्क मार्क्स किस तरह से आ जाते हैं। और साथ ही साथ एक ही परिवार के दो दो तीन तीन बच्चे सेलेक्ट हुए हैं। शायद पहली बार जेकेयूटी में अगर वाकई ये जो सारी खबरें आ रही, इल्जामात लग रहे हैं जम्मू कश्मीर सिलेक्शन बोर्ड के ऊपर, अगर वाकई ये सही सिद्ध होते हैं तो लगता है जम्मू कश्मीर यूटी में ये पहला इतना बड़ा स्कैम होगा जिसका भांडाफोड़ हुआ है। और वो भी भांडाफोड़ के एस्पिरेंट्स ही, जो लोग भागीदारी थी, जिन लोगों ने फॉर्म फिलअप किए थे, जिन्होंने तैयारियां की थी, उन्हीं के माध्यम से अब सड़कों में उतरे हैं। वो प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि इनकी जांच होनी चाहिए, इनकी सीबीआई इंक्वायरी होनी चाहिए। और कहीं ना कहीं इंक्वायरी होना भी अनिवार्य है, क्योंकि वाकई अगर इंक्वायरी होती है दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। और साथ ही साथ उन बच्चों के यानी उन लोगों के कॉल डिटेल्स की रिकॉर्ड डीवीआर निकाली जाए और साथ ही साथ उन्हीं के जिन बच्चों, एक ही परिवार के दो दो या तीन तीन बच्चे लिस्ट में सिलेक्ट हुए हैं, उनके परिवार के अकाउंट्स की भी चेकिंग की जाए। ये दावा कर रहे हैं एस्पिरेंट्स, ताकि चेकिंग के माध्यम से पता चल जाएगा कि कितनी ट्रांजैक्शन कहाँ हुई है, किस समय हुई है, किसको की गई है और साथ ही साथ जो फोन की कॉल डिटेल है, कहाँ कहाँ बात हुई है। यानी ये एक बड़ा ही बड़ा स्कैम है जो अब सामने शायद अब आना ही पड़ेगा, यानी यूं ही कहेंगे इस पर कार्रवाई जरूरी है, क्योंकि लगातार ये हमारी बल्कि युवाओं की मांग है, उनके माता पिता की मांग है, क्योंकि एक विश्वास है। और लगातार जेके सर्विस सिलेक्शन बोर्ड की बात करें तो लगातार सुर्खियों में ये पहला इस तरह की चीज सामने आई है कि जो ही सिलेक्शन लिस्ट का बाहर आना और हाहाकार मचना और सवालों की और इल्जामों की झड़ी लगना। अब देखना ये है कि आने वाले समय में क्या सिलेक्शन सर्विस सिलेक्शन बोर्ड पर कोई इस तरह की वो संज्ञान लेते हैं या ये केस इसकी जांच होती है, पूरी इंक्वायरी होती, तथ्यों को सामने लेकर आते हैं कि वाकई ये अगर सिलेक्शन हुई है, फेयर सिलेक्शन हुई है, तथ्यों के आधार पर हुई है, सच्चाई पर हुई है, क्योंकि इन चीज़ों को अब सामने लाना बहुत ही ज़रूरी है। कुछ ऐसे तथ्य सामने आए हैं कि उन पर वाकई जो डाउटफुल हैं, जो शक के दायरे में आते हैं कि एक ही परिवार के दो दो तीन तीन बच्चे सिलेक्ट हुए हैं और एक ही एरिया के लाइब्रेरी के बच्चे, यानी एक ही लाइब्रेरी के 100 से 200 बच्चों का सिलेक्शन होना, क्या बाकी और एरिया में बच्चे इतने काबिल नहीं थे कि जिनका नंबर आए? ये बड़ा सवाल या निशान खड़ा होता है। और ये भी जो सूत्रों के आधार पर हम तक खबर पहुंची कि रिटायर्ड पैरामिलिट्री ऑफिसर है जिसके माध्यम से ठीक 24 घंटे पहले ये पेपर लीक हुआ। क्या ये सच है? अगर सत्य है तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा स्कैम निकलकर सामने आएगा। अपने कमेंट सुझाव जरूर दीजिए, इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।